प्रिय व्यूअर्स, यह SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। इस्लामिक सहयोग संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। दूसरा, इसका सचिवालय दुबई में है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी भारत ने इस्लामिक सहयोग संगठन के काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स सम्मेलन में जम्मू कश्मीर के संदर्भ में पारित किए गए अनुचित प्रस्तावों को खारिज कर दिया है। इस्लामिक सहयोग संगठन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसके सत्तावन सदस्य देश हैं। अतः कथन एक सही है। यह संयुक्त राष्ट्र संघ के पश्चात दूसरा सबसे बड़ा अंतर सरकारी संगठन है। इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भाव को बढ़ावा देना और दुनिया के मुस्लिम समुदायों के हितों की रक्षा तथा संरक्षण के लिए कार्य करना है। इसका स्थायी सचिवालय जद्दा, सऊदी अरब में है। अतः कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार से इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। दल बदल विरोधी कानून के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, बावनवें संविधान संशोधन द्वारा दल बदल से संबंधित दसवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई है। दूसरा, इसके संबंध में न्यायालय का निर्णय अंतिम होता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी हाल ही में लोकसभा में अयोग्य घोषित भारत के पहले संसद सदस्य लाल डुहोमा को मिजोरम विधानसभा सदस्य के रूप में भी अयोग्य घोषित कर दिया गया है। बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी द्वारा दल बदल से संबंधित दसवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई है। अतः कथन एक सही है। साथ ही इसमें दल बदल के आधार पर अयोग्यता की प्रक्रिया को निर्धारित किया गया है। संसद और राज्य विधानसभाओं दोनों पर यह कानून समान रूप से लागू होता है। दल बदल कानून लागू करने के सभी अधिकार सदन के अध्यक्ष या सभापति के होते हैं एवं उनका निर्णय अंतिम होता है। अतः कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार से इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। देखते हैं आज के अपने तीसरे प्रश्न को।
एडीएमएम प्लस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह आसियान और इसके वार्ताकार देशों के लिए सुरक्षा और रक्षा सहयोग को मजबूती प्रदान करने वाला एक मंच है। दूसरा, भारत इसके वार्ताकार देशों में शामिल नहीं है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी वर्ष 2007 में सिंगापुर में आयोजित आसियान रक्षा मंत्रियों की दूसरी बैठक में एडीएमएम प्लस की स्थापना के लिए संकल्प पत्र अपनाया गया था। एडीएमएम प्लस आसियान और इसके वार्ताकार देशों के लिए क्षेत्र में शांति, स्थिरता एवं विकास हेतु सुरक्षा सहयोग को मजबूती प्रदान करने वाला एक मंच है। अतः कथन एक सही है। एडीएमएम प्लस के वार्ताकारों में भारत, चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। सामूहिक रूप से इन्हें प्लस देशों के रूप में संदर्भित किया जाता है। अतः कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। देखते हैं आज के अपने चौथे प्रश्न को। शहतूत बांध निम्नलिखित में से किस देश में बनाया जा रहा है? A Afghanistan, B Bangladesh, C Pakistan, D उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, अर्थात हाल ही में भारत ने अफगान सरकार को काबुल के पास शहतूत बांध के निर्माण में सहायता देने पर सहमति व्यक्त की है। इस बांध का निर्माण काबुल नदी की सहायक मैदान नदी पर किया जाएगा। इस बांध से काबुल शहर के दो मिलियन लोगों को पेयजल की आपूर्ति सुनिश्चित होगी। इस प्रकार से इसका सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। देखते हैं आज के अपने अंतिम प्रश्न को। ब्रह्मपुत्र नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ब्रह्मपुत्र का उद्गम स्थल तिब्बत के पुरांग जिले में स्थित मानसरोवर झील के निकट है। दूसरा, असम में इसे ब्रह्मपुत्र और बांग्लादेश में इसे जमुना कहा जाता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अर्थात चीन तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी पर एक प्रमुख जल विद्युत परियोजना का निर्माण करने की योजना बना रहा है। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर 3000 किलोमीटर तक प्रवाहित होती है। ब्रह्मपुत्र का उद्गम स्थल तिब्बत के पुरंग जिले में स्थित मानसरोवर झील के निकट है, जहां इसे यरलुंग सांगपो कहा जाता है। अतः कथन एक सही है। तिब्बत से होते हुए यह नदी भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है। असम में इसे ब्रह्मपुत्र, फिर बांग्लादेश में प्रवेश करने पर इसे जमुना कहा जाता है। पद्मा यानी गंगा से संगम के बाद इनकी संयुक्त धारा को मेघना कहा जाता है, जो कि सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। अतः कथन दो सही है। इस प्रकार इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा।